नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel के एक और शानदार वीडियो में। दोस्तों, बॉलीवुड इंडस्ट्री की बात करें तो एक्टर और एक्ट्रेसेस एक फिल्म के लिए करोड़ों रुपए फीस लेते हैं। वहीं बॉलीवुड में यह बहस बहुत पुरानी है कि अभिनेताओं की तुलना में अभिनेत्रियों को फीस कम दी जाती है। लेकिन फिर भी बॉलीवुड में कई अभिनेत्रियां हैं जो अपने टैलेंट और काम के बल पर शीर्ष पर पहुंच गई हैं और बहुत अमीर भी हैं। आइए आज हम आपको बताते हैं बॉलीवुड की 10 सबसे अमीर अभिनेत्रियों के बारे में। तो चलिए इस शानदार वीडियो की शुरुआत करते हैं। नंबर एक, Aishwarya Ray बच्चन। दोस्तों, बच्चन परिवार की बहू Aishwarya Ray बच्चन हॉलीवुड तक अपनी धाक जमा चुकी हैं। बॉलीवुड की दुनिया में अपने हुस्न और अपनी अदाकारी से तहलका मचाने वाली एक्ट्रेस Aishwarya Rai बच्चन भारत की मशहूर और हाई प्रोफाइल सेलिब्रिटीज में से एक मानी जाती हैं। साल उन्नीस सौ चौरानवे की मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता की विजेता रही ऐश्वर्या अक्सर अपनी लाइफस्टाइल को लेकर सुर्खियों में रहती हैं। इनके पास आज लगभग सात दशमलव चवालीस अरब रुपए की संपत्ति है। नंबर दो, Priyanka Chopra. दोस्तों, बॉलीवुड की देसी गर्ल और अब हॉलीवुड में धमाल मचा रही Priyanka Chopra की सालाना नेटवर्थ करीब पाँच दशमलव बीस अरब रुपए है। कुछ समय पहले प्रियंका को फेमस ज्वेलरी ब्रांड बुल्गारी का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। इन्होंने बम्बल जैसी टेक कंपनियों में भी काफी इन्वेस्ट किया है। नंबर तीन, Kareena Kapoor. दोस्तों, Kareena Kapoor को बॉलीवुड की बेबी भी कहा जाता है। इन्हें इनके स्टाइल स्टेटमेंट के लिए जाना जाता है। पैसों के मामले में वे अपने पति सैफ अली खान को भी टक्कर दे रही हैं। करीना फिल्मों के stage show, radio show host जैसी कई चीजें करती हैं। आज ये 2022 में चार दशमलव छियालीस अरब रुपए की मालकिन हैं। नंबर चार, Anushka Sharma. दोस्तों, आपको पता है आजकल अनुष्का को लोग एक्ट्रेस Anushka Sharma नहीं बोलते। आजकल अनुष्का को लोग बोलते हैं विराट कोहली की वाइफ अनुष्का। यह फिल्म फेयर जैसे कई बड़े बड़े अवार्ड्स भी जीत चुकी हैं। ये 18 से भी ज्यादा फिल्मों में काम कर चुकी हैं। अनुष्का की नेटवर्थ वर्तमान में तीन दशमलव उनचास अरब रुपए है। दोस्तों, इस लिस्ट में नंबर पांच पर हैं Deepika Padukone. दोस्तों, वर्तमान की ड्रीम गर्ल और अपनी पहली फिल्म से लोगों के दिलों पर राज करने वाली Deepika Padukone दो दशमलव सत्तानवे अरब रुपए की मालकिन हैं। ये अपनी एक फिल्म के लिए लगभग 10 करोड़ रुपए तक कमाती हैं। नंबर छह है Madhuri Dixit. दोस्तों, एक और खूबसूरत एक्ट्रेस इस लिस्ट में छठवें नंबर पर हैं। माधुरी बॉलीवुड एक्ट्रेस होने के साथ साथ एक डांसर और प्रोड्यूसर भी हैं।
इन्होंने हम आपके हैं कौन, दिल तो पागल है और खलनायक जैसी कई बड़ी बड़ी ब्लॉकबस्टर मूवीज में काम किया है। माधुरी की वर्तमान में कुल संपत्ति लगभग दो दशमलव साठ अरब रुपए है। नंबर सात, Ketrina Kaif. दोस्तों, हाल ही में Ketrina Kaif की शादी हुई है। बॉलीवुड की बेबी डॉल कही जाने वाली कैटरीना की नेटवर्थ तकरीबन दो दशमलव तीस अरब रुपए है। ये अपनी एक फिल्म से करीब नौ से दस करोड़ रुपए तक कमाती हैं। इनके अनुसार ये हर साल लगभग तेईस चौबीस करोड़ रुपए तक कमाती हैं। नंबर आठ, प्रीति जिंटा। दोस्तों, प्रीति जिंटा एक भारतीय अभिनेत्री हैं जो मुख्य रूप से हिंदी फिल्मों में अपने काम के लिए जानी जाती हैं। अंग्रेजी ऑनर और क्रिमिनल मनोवैज्ञानिक में डिग्री के साथ ग्रेजुएट होने के बाद जिंटा ने उन्नीस सौ अट्ठानवे में दिल से फिल्म से अभिनय की शुरुआत की। इनकी 2022 में कुल संपत्ति लगभग दो दशमलव तेईस अरब रुपए है। नंबर नौ, Kajol Dewgan. दोस्तों, काजोल ने अपने एक्टिंग करियर की शुरुआत महज 16 साल की उम्र में ही कर दी थी। इन्होंने कई सालों तक बॉलीवुड की कई बेहतरीन और ना भुलाने वाली फिल्मों में एक्टिंग की। इनके सफलता का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि काजोल की नेटवर्थ आज 24 मिलियन डॉलर है। काजोल 2.8 अरब रुपए की मालकिन हैं। नंबर 10, Vidhya Balan. दोस्तों, बॉलीवुड एक्ट्रेस Vidhya Balan अपने शानदार अभिनय की वजह से लोगों के दिलों पर राज करती हैं। फिल्मों में अपने संजीदा अभिनय से एक्ट्रेस ने बॉलीवुड में एक अलग ही पहचान बनाई है। Vidhya Balan बॉलीवुड की उन एक्ट्रेस में शामिल हैं जो अपने दम पर फिल्म्स को हिट करा सकती हैं। यह एक फिल्म के लिए मोटी फीस लेती हैं। इनका वर्तमान नेटवर्थ लगभग एक दशमलव पिचासी अरब रुपए है। तो दोस्तों, ये थी टॉप टेन रिच यानी अमीर बॉलीवुड अभिनेत्रियों से जुड़ी कुछ खास बातें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और साथ ही पास में बने बेल आइकॉन बटन को ऑन ज़रूर कर लेना ताकि हमारे आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके सबसे पहले। तो दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आप सभी का आभार। फिर मिलते हैं एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।